Everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP DELED second semester और फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट आ चुका है, ठीक है ना। उसमें किसी भी सब्जेक्ट में अगर बैक लग गया है और जैसे किसी को आप लोगों में से ये लग रहा है कि पेपर उनका बहुत अच्छा हुआ है लेकिन उनको नंबर कम मिले हुए हैं, तो इस सूरत में आप लोगों को क्या करना चाहिए? तो आप लोगों को स्क्रूटनी का फॉर्म डालना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि उसमें प्रोसेस क्या होता है, तो और प्रोसेस कितना क्या होता है, अमाउंट कितना खर्च होता है, स्क्रूटनी में नंबर बढ़ते भी हैं या नहीं बढ़ते हैं, कौन से छात्र ऐसे हैं जो स्क्रूटनी भर सकते हैं। ये सभी क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में चलने लगे होंगे कि क्या ऐसा हो सकता है, क्या नंबर बढ़ सकते हैं, अगर बढ़ सकते हैं तो कितना अमाउंट खर्च होगा। तो इन सभी चीज़ों पर हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, प्रेषक सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज सेवा में समस्त उप शिक्षा निदेशक प्राचार्य जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश, समस्त प्राचार्य प्रबंधक निजी btc प्रशिक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि btc प्रशिक्षण 2013, 2015 एवं डीएलएड प्रशिक्षण 2018 एवं 2021 अभ्यर्थियों के अंकानुसंधान ऑनलाइन आवेदन हेतु वेबसाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं पर पूरित किया जाए। डीएलएड प्रशिक्षण 2017, प्रशिक्षण 2019 एवं डीएलएड प्रशिक्षण 2022 अभ्यर्थियों के अंकानुसंधान ऑनलाइन आवेदन हेतु वेबसाइट, आपकी देखिए वेबसाइट अलग अलग है ना, इस पर आप पूरित कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ख्याल रखिएगा कि ये आपको नहीं प्रक्रिया करनी है, आपके कॉलेज के माध्यम से ये फॉर्म भरा जाएगा। उपरोक्त सेमेस्टर के अंकानुसंधान आवेदन पत्र दिनांक 20/3/2024 से 3/4/2024 तक पूरित किए जाएंगे। उक्त निर्धारित तिथि के उपरांत किसी भी परिस्थिति में कोई अतिरिक्त समय देय नहीं होगा तथा ऑनलाइन माध्यम के अतिरिक्त किसी भी परिस्थिति में ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। संबंधित जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान एवं निजी संस्थान दोनों संस्थानों के प्रशिक्षुओं के ऑनलाइन आवेदन पूरित करने हेतु उक्त वेबसाइट के कॉलेज लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तदुपरांत स्क्रीन पर दिए गए कॉलेज का नाम तथा पासवर्ड को अंकित करते हुए अंकानुसंधान ऑनलाइन आवेदन पूरित किए जाएंगे। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें, ये तो आपको खैर नहीं करना है क्योंकि आपके कॉलेज की तरफ से ये सभी ये फॉर्म वगैरह डाला जाएगा और आपको अमाउंट देना रहेगा, ठीक है। तो अमाउंट आप यहाँ पे पहले देख लेते हैं कि संबंधित जिला एवं शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान द्वारा डायरेक्ट लॉगिन के माध्यम से कॉलेज द्वारा किए गए आवेदन को दिनांक पाँच चार दो हज़ार चौबीस तक अपूर्व रिजेक्ट किया जाएगा। समस्त संस्थानों द्वारा डीएलएड प्रशिक्षण बैच 2017 एवं 2019 के परीक्षा शुल्क सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के खाता संख्या यहाँ पे ये हो जाता है, इसमें डाला जाएगा। खैर इन सब चीज़ों से तो आपको नहीं मतलब है। अब यहाँ पे आ जाते हैं कि वेबसाइट आपकी ये है, पर ऑनलाइन जमा किए जाने की व्यवस्था की गई है। प्रशिक्षार्थियों के परीक्षा शुल्क रुपये एक सौ पचास प्रति विषय की दर से दे हैं, यानी एक सौ पचास रुपये एक सब्जेक्ट के। मान लीजिए आपके दो सब्जेक्ट में आपका बैक लग गया है तो आपको तीन सौ रुपये देने होंगे। वो आपके कॉलेज की तरफ से, कुछ कॉलेजेस में क्या होता है तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये तक लिए जाते हैं, लेकिन जो इसका है एक सौ पचासी रुपये शुल्क है, ठीक है। वो आपके कॉलेज में कितना लिया जाता है वो तो आप जब बात करेंगे तब वहाँ पे पता चलेगा। तो मान लीजिए आपके दो या तीन सब्जेक्ट में बैक लगी है, तब भी आपको स्क्रूटनी डालनी चाहिए। क्यों डालनी चाहिए? क्योंकि तीन सब्जेक्ट में जब बैक लगती है तो क्या होता है कि सेमेस्टर ही चेंज नहीं होता है, तो इस सूरत में ये हो जाता है। और अगर दो में दो सब्जेक्ट में बैक लगी है तो आपका सेमेस्टर चेंज हो जाता है, तो आपको फॉर्म डालना चाहिए। हो सकता है नंबर बढ़ के मिल जाए, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है कि आ, मिले ही, ये भी चीज़ हम क्लियर कर देते हैं। लेकिन आपका अगर अच्छा पेपर हुआ है और आपको लगता है कि नहीं हमें नंबर कम मिले हैं, हमारा अच्छा आ, गया था एग्ज़ाम, तो फिर आप लोग ज़रूर डालें, ठीक है। अब ये बात करते हैं कितने नंबर मिले थे तो वो लोग डाल सकते हैं। हालांकि आपके कितने भी नंबर हों, जैसे बारह, मान लीजिए जो पच्चीस नंबर का पेपर है उसमें आपको कितने चाहिए तो बारह चाहिए। अब बारह ना मिलकर आपको आठ मिले हैं या नौ मिले हैं नंबर, या दस नंबर मिले हैं या ग्यारह नंबर मिले हैं, तो इसमें अगर आपको एक बढ़ के मिल गया तब भी आपकी बैक हट जाएगी, दो बढ़ के मिल गया तब भी आपको आ, क्या होगा, आपको आप बैक हट जाएगी। तो इस सूरत में डालना चाहिए। और वैसे कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको कुछ भी नंबर मिले हों, चार पाँच छः जो भी नंबर मिले हैं, तो आप स्क्रूटनी का फॉर्म डाल सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात कर लें जो पचास नंबर का पेपर है उसमें कितने नंबर होने चाहिए तो आप स्क्रूटनी का फॉर्म डाल सकते हैं। तो मान लीजिए पचास, जो पचास नंबर का होता है उसमें नंबर कितने चाहिए होते हैं, तो उसमें चाहिए होते हैं पच्चीस। अब आपको पच्चीस ना मिलकर मान लीजिए पाँच नंबर मिले हैं, अब पाँच नंबर वाले क्या फॉर्म डाल सकते हैं? क्यों नहीं डाल सकते? बिल्कुल डाल सकते हैं। हो सकता है कॉपी चेक करने के टाइम कुछ हो जाता है भाई, कभी-कभी चेक करने में फिर उसको टोटल करने में कुछ कंफ्यूजन हो जाती है। हो सकता है पाँच पच्चीस के बजाय पाँच लिख गए हो, है ना, तो आप फॉर्म ज़रूर डालें। तो यहाँ पे ये चीज़ हो जाती है।
और बाकी रिजल्ट का रहा तो एक से दो महीने में रिजल्ट आ जाता है। और आप लोग कितने सब्जेक्ट में स्क्रूटनी डाल सकते हैं, तो अधिकतम दो सब्जेक्ट में स्क्रूटनी आप लोग भर सकते हैं। तो ये डिटेल डिटेल थी इससे रिलेटेड। तो आप लोग अगर ऐसा हुआ है, आपकी बैक लगी है, तो आप लोग स्क्रूटनी का फॉर्म डाल दीजिए। Thank you.